Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करूं उससे पहले मैं आपको बता दूं डियर, ये देख सकते हो आप ऊपर पर्पल की ऐप के ऊपर आज है इलाइट डे एंड दिसंबर 16, सिर्फ एक दिन के लिए आपको ये इलाइट डे मिला हुआ है। अब इसमें क्या फ़ायदा होगा आपको पता है, इलाइट मेंबरशिप एक साल के लिए आपको 199 रुपीज़ में मिलेगी, बट डियर यहाँ पे सिर्फ 99 रुपीज़ में मिल रही है। सौ रुपये में आपको पूरे साल की इलाइट मेंबरशिप का फ़ायदा मिलेगा। क्या है फ़ायदा इलाइट मेंबरशिप का, तो डियर ये देख सकते हो, मैं आपको थोड़ा सा दिखा दूं। मैंने एक वीडियो अपलोड की थी इलाइट मेंबरशिप के ऊपर। डियर ये है ये वाली वीडियो एंड ये पर्पल की ऐप के ऊपर चल रही है ये वाली वीडियो। आप इसको जब चाहे तब आप देख सकते हो, क्योंकि कुछ लोग मुझे क्वेश्चंस करते हैं इलाइट मेंबरशिप क्या होती है, कैसे लेते हैं, क्या है इसके बेनिफिट्स। तो डियर ये देख लो, मेरी वीडियो है जो पर्पल की ऐप के ऊपर चल रही है, तो आपको सारी डिटेल मिल जाएगी। तो चलो आज की जो भी इसका बेनिफिट है मैं आपको बता दूं, नाइन्टी नाइन रुपीज़ में आपको पूरे साल के मिल जाएगी और फिफ्टी परसेंट आपको डिस्काउंट मिलेगा जब आप छः प्रोडक्ट्स खरीदोगे लिपस्टिक के। आपको फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट मिलेगा जब आप एट प्रोडक्ट्स खरीदोगे स्किन केयर के, एंड उसी हिसाब से डेर आप इनके पेज के ऊपर पढ़ लो। फोर प्रोडक्ट्स खरीदोगे एसेंशियल ऑयल्स के तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। फोर खरीदोगे बॉडी केयर के तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। सिक्स खरीदोगे नेल पेंट्स तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। फुट केयर की रेंज में से चार प्रोडक्ट्स खरीदोगे तो आपको फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। एंड अगर आप मेकअप में अगर आप छः प्रोडक्ट्स खरीदोगे तो फिफ्टी परसेंट ऑफ मिलेगा। आई मेकअप का सामान खरीदते हो, चार सामान खरीदोगे पचास परसेंट ऑफ मिल जाएगा। हेयर केयर का सामान खरीदोगे, सिक्स प्रोडक्ट्स खरीदोगे तो फिफ्टी परसेंट ऑफ मिल जाएगा। Buy six get fifty percent off. बहुत सारे और भी बेनिफिट्स हैं, आपको मूवी टिकट फ्री में मिलेगी डियर, बहुत कुछ है। तो प्लीज़ आज के लिए सिर्फ मिलेगी आपको नाइन्टी नाइन रुपीज़ में। जिन्होंने खरीदनी है, जो लोग इंटरेस्टेड हैं, just go and buy this. यही थी इन्फॉर्मेशन जो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करना चाहती थी। चलो अब मैं अपनी, and one more thing, please मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना। आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आ रही है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारी डिटेल मिल जाएगी, तो आप एक बार ज़रूर चेकआउट कर लेना। तो चलो मैं अपनी वीडियो स्टार्ट करती हूँ।
Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आज मैं आप लोगों के साथ ग्रीन बेरी के प्रोडक्ट्स के बारे में शेयर करूंगी। मेरे पास फोर प्रोडक्ट्स हैं ग्रीन बेरी के and Greenberry is a brand, Ayurvedic brand है जो आपको पर्पल डॉट कॉम पे मिल जाएगा। परचेज लिंक्स आपको सारे के सारे प्रोडक्ट्स के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप देखना बिल्कुल भी मत भूलना। एंड फोर प्रोडक्ट्स है तो आपको फटाफट से मैं आपको दिखा देती हूँ मेरे पास हैं कौन कौन से प्रोडक्ट्स। तो सबसे पहले डियर स्टार्ट करते हैं फेस वॉश से। ये है मेरे पास ग्रीन बेरी का green clay mud face wash. And फिर जो सेकंड प्रोडक्ट है, फेस वॉश करने के बाद हम अप्लाई करेंगे Scrub. तो मेरे पास है ग्रीन बेरी का Scrub, ये है bio active D tan exfoliating scrub, skin brightening के लिए एंड Tan Removal के लिए। तो डियर ये है दूसरा प्रोडक्ट Scrub. Scrub करने के बाद, फेस को वॉश करने के बाद हम अप्लाई करेंगे Toner. ये है ग्रीन बेरी का fresh cucumber mint toner.
ये Toner भी है एंड मेकअप रिमूवर भी है, पोर मिनिमाइजर। ऑब्वियस Toner है तो पोर को आपको मिनिमाइज करेगा। तो ये है तीसरा प्रोडक्ट। एंड जो लास्ट है but definitely not the least product, ये है ग्रीन बेरी का Bio Active Intense Night Cream. ये है NightCream. भैया आजकल मुझे बड़े क्वेश्चन आते हैं NightCream के ऊपर, तो ये देख लो NightCream है एंड बहुत सही वाली NightCream है। सारे के सारे प्रोडक्ट्स मैं यूज कर रही हूँ, मुझे अच्छे लग रहे हैं। डेफिनेटली आप इस वीडियो में इनका रिव्यू भी देखोगे। चारों के चारों प्रोडक्ट्स का मैं बारी बारी रिव्यू करती जाऊंगी, साथ में इनको मैं यूज करती जाऊंगी। छोटे छोटे आपको डेमो भी दिखता जाएगा इस वीडियो में। तो चलो फिर वीडियो को बहुत लंबा नहीं करते हैं, लेट्स गेट स्टार्टेड। आपको रिव्यू प्लस डेमो दोनों मिलेगा। Let's get started.
ये है GreenberryOrganics का Green Clay Mud Face Wash, exfoliating, clarifying, soothing, goodness of ylang ylang oil. I hope मैंने सही प्रोनाउंस किया है। हंड्रेड एम एल इसकी क्वांटिटी दी हुई है। नॉर्मल टू ऑयली स्किन के लिए सूट करेगा फेस वॉश। इंग्रेडिएंट्स आप इसके देख सकते हो एंड थोड़ा सा इसके ऊपर कुछ लिखा हुआ है, against animal testing, handmade with love, environment safe packaging, assorted and ethical sourcing. और डियर यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे आपको इंडिया का फ्लैग नजर आ जाएगा क्योंकि ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। एंड फ्लिप टॉप इसकी पैकेजिंग है, फ्लिप टॉप करके ये खुल जाता है और अच्छी तरह से बंद हो जाता है, ट्रैवल फ्रेंडली है। प्राइस आपको मैं इसका थोड़ा सा बता दूं, टू नाइन्टी वन रुपीज़ का ये फेस वॉश है। दो साल आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिल जाएगी, लेकिन जब आप इसको ओपन करोगे तो आपको इसको एक साल के अंदर अंदर फिनिश करना पड़ेगा। इन्होंने लिखा हुआ use within twelve months after opening the product. तो वैसे भी इसकी दो साल फिर इसकी शेल्फ लाइफ है। तो चलो अब मैं आपको ये वाला फेस वॉश यूज करके दिखाती हूँ अपने फेस के ऊपर। राइट now मेरा फेस थोड़ा गंदा है, डर्टी है। एंड ये, ये जो फेस वॉश की कंसिस्टेंसी है ये मुझे थोड़ी सी वियर्ड लगी। देख सकते हो ना तो ये जेल की फॉर्म में आता है जैसे एलोवेरा जेल होती है, ना तो ये लिक्विडी फॉर्म में था, ना ये क्रीमी फॉर्म में था। I don't know थोड़े से किस फॉर्म में था, मुझे एक्सप्लेन करना नहीं आ रहा। हाँ, जब मैंने इसको थोड़ा सा स्प्रेड किया, इसके साथ मसाज की, तो अच्छी तरह से इसने अपना काम कर दिया, बट थोड़ी सी इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी डिफरेंट थी। एंड uh, बस अच्छी तरह से इसने लेदर वगैरह कर दिया। आप देख सकते हो बहुत लेदर नहीं किया, बट uh, मेरा फेस बहुत अच्छी तरह से क्लीन हो गया था। इसके अंदर एलोवेरा एंड मिंट डाला हुआ है तो आपकी स्किन को इसने ड्राई नहीं किया, बट इसने अपना काम बहुत अच्छी तरह से कर दिया। मेरा बिल्कुल फेस क्लीन हो गया था, आप देख सकते हो। तो अगर आप इसको खरीदना चाहते हो तो इसको खरीद लेना। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है एक Scrub. ये है ग्रीन बेरी का Bio Active D Tan Exfoliating Scrub for skin brightening and tan removal, goodness of coconut, aloe vera and raspberry extract से पैराबिन फ्री फॉर्मूला है, आयुर्वेदिक ब्लेंड है। हंड्रेड ग्राम इसकी क्वांटिटी दी हुई है for normal oily and combination skin, इन्होंने लिखा हुआ है साइड में। अब इन्होंने जो चीज़ें लिखी हुई मैं आपको रीड कर दूं। हंड्रेड परसेंट वीगन नेचुरल प्रोडक्ट्स है, स्मॉल बैच प्रोडक्शन है, नॉट टेस्टेड एनिमल्स है, जीएमपी सर्टिफाइड मैन्युफैक्चरिंग है।
प्राइसिंग इसकी है five hundred and seventy five rupees दो साल आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिल जाएगी, लेकिन जब आप इस प्रोडक्ट को खोलते हो तो आपको एक साल के अंदर अंदर इसको फिनिश अप करना पड़ेगा। ये ग्रीन बेरी के सारे के सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर सेम चीजें लिखी हुई हैं। थोड़े से आप इसके इंग्रेडिएंट्स वगैरह भी देख लो, water, sunflower oil, coconut oil, aloe vera, obtain of green and जो इसके अंदर और भी चीजें डाली हैं, विटामिन सी, विटामिन ई डाला हुआ है, रासबेरी डाला हुआ है, वॉलनट शेल पाउडर डाला हुआ है। एंड आपने इसको अप्लाई कैसे करना है, थोड़ी जैसे फेस फेस Scrub को अप्लाई करते वैसे आपने अप्लाई करना है। प्लास्टिक का कंटेनर दिया हुआ है, गिरेगा तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा। सारी की सारी इंफॉर्मेशन इस जार के ऊपर लिखी हुई है, तो अगर आप इसका कार्डबोर्ड फेंक दोगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा, इसके ऊपर सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। चलो आपको थोड़ा सा मैं इसको ओपन करके दिखा दूं। लिड इसमें लगाई हुई है एंड ये जो इसके Scrub के पार्टिकल्स हैं, दे आर सो गुड, बहुत सही वाले पार्टिकल्स हैं, बहुत अच्छी तरह स्किन को क्लीन कर देते हैं, बिल्कुल भी मोटे नहीं है, पतले नहीं, बिल्कुल सही वाले पार्टिकल्स एंड भरा पड़ा है ये Scrub पार्टिकल्स के साथ। हाईली रिकमेंड करूंगी आपको ये वाला मैं Scrub, मुझे बहुत पसंद आया। इनका फेस वॉश थोड़ा सा डिफरेंट था, वो जेली की फॉर्म में निकल रहा था, I don't know किस फॉर्म में निकल रहा था, बट ये Scrub इसका बहुत अच्छा है डियर। एंड इसके फ्रेगनेंस भी बहुत अच्छी आ रही थी Scrub की, और डेफिनेटली Scrub ने अपना काम बहुत अच्छी तरह से किया था, मेरे सारी डेड स्किन हटा दी फेस की। Scrub अगर आप कुछ नया ढूंढ रहे हो, अच्छा ढूंढ रहे हो, ग्रीन बेरी का अगर आप खरीदना चाहते हो तो आप इसको डेफिनेटली बाय करना। Scrub आपने हफ्ते में दो बार करना होता है, रोज बिल्कुल भी स्क्रबिंग नहीं करनी होती, तो आप इसको ज़रूर ट्राई करना। आपकी स्किन की जितनी भी ब्लैक हेड्स होंगे, वाइट हेड्स होंगे, उसके साथ आपके ख़त्म हो जाएंगे। रेगुलर स्क्रबिंग करने से अगर आप हफ्ते में दो बार करोगे तो आपकी स्किन के ऊपर से डेड स्किन भी नहीं और टैनिंग भी हट जाएगी। जो इसमें मेन इन्होंने बोला कि टैनिंग हट जाएगी तो वो डेफिनेटली अपना काम करता है। देख सकते हो मेरी स्किन कितनी क्लीन एंड फ्रेश लग रही है इस समय। जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है वो है GreenberryOrganics का fresh cucumber mint toner. Makeup remover है, पोर मिनिमाइजर है, नेचुरल विच हेजल एक्सट्रैक्ट इसके अंदर डाला हुआ है। हंड्रेड एम एल इसकी क्वांटिटी दी हुई है, फॉर ऑल स्किन टाइप्स है ये वाला Toner. एंड uh, इसके इंग्रेडिएंट्स है purified water, rose water, aloe vera, witch hazel extract डाला हुआ है, कुकुम्बर डाला हुआ है, मिंट डाला हुआ है। और आप बाकी की इसके ऊपर देख सकते हो सेम चीजें लिखी हुई है। एनिमल अगेंस्ट एनिमल टेस्टिंग है, हैंडमेड विथ लव है, एनवायरमेंट सेफ पैकेजिंग है, मेड इन इंडिया ये वाला प्रोडक्ट है। देख सकते हो आप इंडिया का साइन बनाया हुआ, मतलब फ्लैग का सिंबल दिया हुआ है इसके ऊपर। एंड थोड़ी सी प्राइसिंग आपको मैं इसकी बता दूं, थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ये प्रोडक्ट है और दो साल आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिल जाएगी। लेकिन इन्होंने लिखा हुआ है कि आपको एक साल के अंदर अंदर इसको फिनिश अप कर देना जब आप इस बॉटल को ओपन करोगे। सारे के सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर सेम चीज लिखी हुई है। वैसे इसकी दो साल इसकी शेल्फ लाइफ आपको मिल जाएगी। तो डियर अब इन्होंने दो चीज़ें लिखी हुई हैं कि ये करता है, आपका मेकअप रिमूवर का भी काम करता है। तो चलो हम इसके साथ पहले मेकअप रिमूव करते हैं, देखते हैं ये कितना काम करता है। राइट now आप देख सकते हो मेरे फेस के ऊपर मेकअप लगा हुआ है। मैंने अभी अभी वीडियो शूट की थी तो मैं अच्छी तरह से पहले Toner अपने फेस के ऊपर अप्लाई करूंगी एंड क्लीन कॉटन के साथ इसको रिमूव करूंगी। एंड डियर वन स्वाइप में इसमें इसने मेकअप को रिमूव किया है वन स्वाइप में। एंड uh, लेकिन डियर ये जो नॉर्मल का जो स्किन का मेकअप था फेस का वो इसने क्लीन कर दिया। लिप्स के ऊपर स्टे क्वर्की की लिक्विड लिपस्टिक थी वो इसने नहीं उतारी, तो वाटरप्रूफ मेकअप ये नहीं उतारेगा। नॉर्मल अगर आप मेकअप करोगे तो ये उतार देगा। मेरे आईज के ऊपर भी सिंपल सा आई शेडो वगैरह लगाया हुआ था, तो डियर देखो इसने बिल्कुल उतार देगा। थोड़ा सा मैं इसको स्प्रे करूंगी कॉटन के ऊपर। अगर आप हल्का फुल्का सा कोई मेकअप कर रहे हो तो ये डेफिनेटली उसको क्लीन करेगा, आपकी स्किन को ड्राई तक नहीं करेगा। एंड काजल वगैरह एंड इसने मेरा उतार दिया था। लिप्स को ये नहीं क्लीन करता, चाहे आप जो मर्जी कर लो, ये लिप्स को नहीं क्लीन करेगा। फालतू में रगड़ने की जरूरत नहीं है, जैसे मैं कोशिश कर रही थी, तो ये सब मत करना। स्टे क्वर्की की लिक्विड लिपस्टिक थी, ये इसने वाटरप्रूफ इसने नहीं क्लीन की। वैसे इसने अपना काम बहुत अच्छी तरह से कर दिया। मुझे ये वाला Toner बहुत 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 पसंद आया। एक बार आप इस Toner को ज़रूर ट्राई करना। ओके, मैं अपने नेक को भी थोड़ा सा क्लीन कर रही हूँ। अब कर ही रही थी तो सोचा सब कुछ ही क्लीन कर लूँ। And look at the cotton, कितने गंदे हो चुके हैं। एंड uh, इसने अच्छा काम किया, वाटरप्रूफ नहीं हटाया बट वैसे इसने बहुत अच्छा काम किया। अब डियर मैंने अपना फेस क्लीन कर लिया था फेस वॉश के साथ। अब मैं इसके साथ टोनिंग करूंगी और इसकी फ्रेगनेंस बहुत अच्छी है, मतलब लिटरली वाली यार बहुत अच्छी फ्रेगनेंस है। स्किन को हाइड्रेट कर देता है, पोर को मिनिमाइज करेगा। तो आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करना, ये वाले Toner को, मुझे बहुत पसंद आया, हाईली रिकमेंड कर। ओके, अब ये जो नेक्स्ट प्रोडक्ट है ये है ग्रीन बेरी का bio active intense night cream powered with natural bio active ingredients. 50 gram इसकी पैकेजिंग दी हुई है, नॉर्मल टू ड्राई स्किन वालों के लिए इन्होंने लिखा हुआ है। एंड आप देख सकते हो कार्डबोर्ड की पैकेजिंग के इंग्रेडिएंट्स आप इसके थोड़े से डियर आप रीड कर लो। जो जो इसके अंदर डाला हुआ है, मलबरी एक्सट्रैक्ट डाला है, एलोवेरा डाला हुआ है, ऑलिव डाला हुआ है, जोजोबा डाला हुआ है, मिल्क प्रोटीन डाला हुआ है इसके अंदर, एक्वा डाला हुआ है। तो ये सारा कुछ डाला हुआ है। एंड इन्होंने नीचे लिखा है कि आपको रात को अपने, अगर आप अपने आप को रेस्ट देते हो तो आपको अपनी स्किन को भी रेस्ट देना चाहिए। ये सारी चीजें अपने स्किन के ऊपर अप्लाई करनी चाहिए। विटामिन ई डाला हुआ है इसके ऊपर। एंड जो बाकी के प्रोडक्ट्स के ऊपर लिखा हुआ है hundred percent vegetarian, non tested animals, small batch production, सब कुछ इसके ऊपर सेम वही चीजें लिखी हुई है। Five hundred and forty three rupees की ये क्रीम है। दो साल आपको इसकी शेल्फ लाइफ मिल जाएगी, लेकिन आपने इस क्रीम को जब आप ओपन करोगे एक साल के अंदर अंदर आपने इसको फिनिश अप कर देना है। सारे प्रोडक्ट्स के ऊपर यही चीज लिखा है। प्लास्टिक का कंटेनर है, गिरेगा तो बिल्कुल भी नहीं टूटेगा, छोटा सा कंटेनर है। सारी की सारी इन्फॉर्मेशन इसके ऊपर प्रोवाइड की हुई है। कार्डबोर्ड अगर इसका फेंक दोगे तो आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
देख सकते हो आप इसको, इसके ऊपर लिड लगाया हुआ है सेफ्टी के लिए। एंड क्रीम का टेक्सचर बहुत सही है, बहुत अच्छी वाली इसकी खुशबू है। क्रीम को मैं हाईली रिकमेंड करूंगी, मुझे बहुत पसंद आई। टेक्सचर आप इसका देख सकते हो, so creamy and so good, बहुत अच्छा इसकी फ्रेगनेंस करूंगी मैं। अब मैं आपको ये वाली क्रीम लगा के दिखाती हूँ। राइट नाउ मैंने अपने फेस के ऊपर टोनिंग की थी एंड अब मैं ये वाली क्रीम आपको लगा देती हूँ, आई मीन दिखाती हूँ लगा के। ये बहुत सही इसकी फ्रेगनेंस आती है, इसकी फ्रेगनेंस आती है डियर जैसे कोई चमेली का पौधा हो गया या फिर रात की रानी का हो गया, बिल्कुल वैसी फ्लावरी सी इसकी स्मेल आती है। इसकी स्मेल बहुत अच्छी है। नाइट क्रीम है, बिल्कुल भी आपको ड्राई नहीं करती है और स्किन को अच्छी तरह से मॉइस्चराइज कर देती है। फॉर ऑल स्किन टाइप्स है। नॉर्मल टू ड्राई लिखा हुआ है वैसे तो यहाँ पे, बट ऑयली वाले भी लगा सकते हैं। विंटर मौसम में आप आराम से लगा सकते हो डियर इसको।
तो this was the review and the demo of the product. मैंने आपको चारों के चारों प्रोडक्ट्स का रिव्यू भी दे दिया, थोड़ा थोड़ा सब कुछ बता दिया, प्राइस वगैरह सब कुछ बता दिया, क्वांटिटी एंड uh, आपको मैंने डेमो भी दे दिया, सब कुछ मैंने अप्लाई करके भी आपको दिखा दिया। तो डियर मुझे ये चारों के चारों प्रोडक्ट्स अच्छे लगे, सब अपनी अपनी जगह पे बिल्कुल सही लगे। मैंने इनको बहुत दिनों से तो नहीं यूज कर रही, कुछ दिनों से यूज कर रही हूँ, मुझे पसंद आए तो आप लोगों के साथ रिव्यू शेयर कर दिया। अगर आपको इनमें से कोई भी प्रोडक्ट अच्छा लग रहा है तो उसको डेफिनेटली बाय करो एंड परचेज लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल ही जाएंगे। So this was the video. Video अगर अच्छी लगी, हमेशा की तरह जैसे मैं बोलती हूँ, वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, फ्रेंड्स फैमिली सबके साथ शेयर करना, शेयरिंग करनी बहुत जरूरी होती है। भैया इतनी मेहनत करते हैं तो आप लोग इतना तो कर ही सकते हो, जस्ट आपने शेयर करना होता है, फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, जहां मर्जी शेयर करो। तो बस। एंड या वन मोर थिंग, जो लोग मुझे पहली बार सब्सक्राइब कर रहे हैं तो प्लीज आप बेल बटन को जरूर हिट कर दिया करो ताकि आपको फ्यूचर में नोटिफिकेशंस मिलती रहे जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं। एंड मैं कोशिश करती हूँ मैं रोज ही वीडियो अपलोड करूँ एंड डेफिनेटली कर भी देती हूँ, बट I am trying कि मैं और अच्छी तरह से अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आती रहूँ आप लोगों के लिए। तो डियर बस आज के लिए इतना ही। सो टिल then bye.